Hello students, welcome back to my channel let's learn everyone. मैं आप सभी का एक बार फिर से अपने चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही ज़्यादा useful daily use phrasal verbs, जो Spoken English के लिए तो यूज़फुल हैं ही, साथ ही उन स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल रहेंगे जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो चलिए कर लेते हैं वीडियो को स्टार्ट। उससे पहले रिक्वेस्ट है, प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक नहीं किया है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और शेयर करें। फर्स्ट Phrasal Verb है एग्री विद। एग्री विद का मतलब होता है से सहमत होना, मतलब किसी चीज़ से या किसी व्यक्ति के ओपिनियन, डिसीजन या सजेशन से सहमत होना। Agree with means to believe that a decision, action or suggestion is correct or right. Examples हैं इसके। फर्स्ट एग्जाम्पल है he doesn't agree with giving money to beggars. वह भिखारियों को पैसे देने से सहमत नहीं है, मतलब इस बात से सहमत नहीं है कि भिखारियों को पैसे दिए जाएं। सेकंड एग्जाम्पल है he agrees with giving food to beggars. वह भिखारियों को खाना देने से सहमत है, मतलब इस बात से सहमत है कि भिखारियों को खाना दे दिया जाए। तो एग्री विद का मतलब होता है से सहमत होना। नेक्स्ट Phrasal Verb है बैकअप। बैकअप का मतलब होता है मदद करना या सहायता करना। Backup means to give support to someone or help someone, मतलब किसी को सपोर्ट करना या किसी की हेल्प करना। एग्जाम्पल्स हैं इसके, my friend backed me up in the difficult situation. मेरे दोस्त ने मेरा मुश्किल हालात में साथ दिया। मुश्किल हालात मतलब मुश्किल समय में या मुश्किल परिस्थितियों में साथ दिया। नेक्स्ट एग्जाम्पल है would you please back me up to complete my project. क्या आप कृपया मुझे मेरा प्रोजेक्ट पूरा करने में मदद करेंगे। तो बैकअप का मतलब होता है मदद करना या सहायता करना। Means to give support to someone or help someone. Next phrasal verb है बियर विद। बियर विद का मतलब होता है सहन करना, बर्दाश्त करना, धैर्य रखना या साथ देना। इंग्लिश मीनिंग के थ्रू आपको थोड़ा ज़्यादा अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो bear with means to be patient with someone or something or to wait upon someone or something. मतलब किसी के लिए या किसी चीज़ के लिए धैर्य रखना, यानी कि उसके लिए उस समय में वेट करना या उसका साथ देना, मतलब कि उस समय को बर्दाश्त करना या सहन करना। This is the polite way to ask someone to wait. ये एक पोलाइट वे होता है किसी से कहने के लिए कि आप इंतज़ार करें। एग्जाम्पल से और ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो जाएगा। Please bear with me a moment while I make a phone call. जब तक मैं फ़ोन करता हूँ कृपया तब तक कुछ पल धैर्य बनाए रखें, मतलब कुछ पल मेरे साथ कोऑपरेट करें या धैर्य बनाए रखें। नेक्स्ट एग्जाम्पल है I believe that he will bear with me. मुझे विश्वास है कि वह मेरा साथ देगा, मतलब कि मेरे साथ कोऑपरेट करेगा। तो बियर विद मतलब सहन करना, बर्दाश्त करना, धैर्य रखना या साथ देना। नेक्स्ट Phrasal Verb है बैक अवे। बैक अवे का मतलब होता है किसी व्यक्ति या किसी काम या किसी चीज़ से पीछे हट जाना। तो back away means to move away backwards something or someone, for example because you are afraid. मतलब किसी चीज़ से या किसी व्यक्ति से पीछे हट जाना। एग्जाम्पल के लिए कि अगर आप डर गए हैं या किसी और वजह से पीछे हट जाना। The government has backed away from its plans to increase taxes. सरकार करों को बढ़ाने की अपनी योजनाओं से पीछे हट गई। सेकंड एग्जाम्पल है you should back away from the fire. तुम्हें आग से पीछे हट जाना चाहिए। तो बैक अवे मतलब किसी व्यक्ति, किसी चीज़ या किसी काम से पीछे हट जाना। नेक्स्ट Phrasal Verb है कम ऑफ। कम ऑफ का मतलब होता है सफल होना, सफलता प्राप्त करना या जीत हासिल करना। तो come off means to be successful और to get the intended effect और रिजल्ट। मतलब कि सफल होना या किसी चीज़ का या किसी काम का जो आपने रिजल्ट सोच रखा है वैसा ही रिजल्ट आपको मिलना। एग्जाम्पल्स हैं इसके, I tried telling a few jokes but they didn't come off. मतलब मैंने कुछ चुटकुले सुनाने की कोशिश की लेकिन वे सफल नहीं हो पाए, मतलब कि लोग उन्हें सुनकर हंसे नहीं। नेक्स्ट एग्जाम्पल है he came off after working hard. वह कठिन परिश्रम के बाद सफल हुआ। Next phrasal verb is cut in. Cut in का मतलब होता है बीच में टोकना, मतलब कि जब दो लोग या कोई भी बात कर रहा हो तो उसे बीच में रोक देना या टोक देना। तो cut in means to interrupt someone while he or she is speaking by saying something yourself. मतलब जब कोई बात कर रहा हो या बोल रहा हो तो आप खुद बीच में बोलकर उसे रोक दें या टोक दें। Please don't cut in when I talk. जब मैं बात करूं तो कृपया बीच में टोका ना करें। Second example is I am sorry to cut in but I have some information that might help you. मैं बीच में टोकने के लिए माफ़ी चाहती हूँ लेकिन मेरे पास कुछ जानकारी है जो आपकी मदद कर सकती है। तो कट इन मतलब बीच में टोकना या रोकना। नेक्स्ट Phrasal Verb है काउंट ऑन या काउंट अपॉन, मतलब भरोसा रखना या विश्वास रखना। तो काउंट ऑन या count upon means to depend on someone to do what you want और expect them to do for you. मतलब किसी चीज़ के लिए जो आप किसी से करवाना चाहते हैं या उनसे एक्सपेक्ट करते हैं कि वो करें आपके लिए, उस बात के लिए किसी पर डिपेंड होना मतलब कि भरोसा रखना या विश्वास रखना।
You can always count on him for good advice. आप हमेशा अच्छी सलाह के लिए उस पर भरोसा कर सकते हैं। सेकंड एग्जाम्पल है you can count on me, I will never reveal your secrets to anyone. तुम मुझ पर भरोसा कर सकते हो, मैं तुम्हारे रहस्यों को किसी के सामने प्रकट नहीं करूँगा। मतलब मुझ पर भरोसा रखें, मैं आपके सीक्रेट्स किसी के सामने रिवील नहीं करूँगा। तो काउंट ऑन या काउंट अपॉन मीन्स भरोसा रखना। नेक्स्ट Phrasal Verb है कम अबाउट। कम अबाउट का मतलब होता है होना या घटित होना। मीन्स टू हैपन और स्टार्ट टू हैपन, मतलब कुछ घटित होना या कुछ होना शुरू हो जाना। फर्स्ट एग्जाम्पल है I don't know how it came about that we started hating each other. मुझे नहीं पता कि यह कैसे हुआ कि हम एक दूसरे से नफरत करने लगे। सेकंड एग्जाम्पल है can you tell me how the accident came about. क्या आप बता सकती हैं कि दुर्घटना कैसे हुई। तो कम अबाउट मतलब होना या घटित होना। इन सभी Phrasal Verbs को आप अपने डेली लाइफ के कॉन्वर्सेशन में एक दूसरे से जब बातचीत कर रहे होते हैं तब इन Phrasal Verbs को यूज़ कर सकते हैं, जिससे आपकी स्पीकिंग में थोड़ा ट्रेंडी लुक आएगा। चलिए देखते हैं next phrasal verb. Next phrasal verb है डिस्पोज ऑफ। डिस्पोज ऑफ का मतलब होता है बचना, छुटकारा पाना या मुक्त होना, मतलब किसी चीज़ से बचना या उससे छुटकारा पाना। तो dispose of means to get rid of someone or something और deal with something so that the matter is finished. मतलब किसी चीज़ से या किसी व्यक्ति से छुटकारा पाना जिससे कि मैटर वहीं पर ख़त्म हो जाए। गेट रिड ऑफ का मतलब भी होता है कि छुटकारा पाना। फर्स्ट एग्जाम्पल है if you don't have will power you can never dispose of bad habits. अगर आपके पास इच्छा शक्ति नहीं है तो आप कभी भी बुरी आदतों से छुटकारा नहीं पा सकती हैं। मतलब अगर आप खुद नहीं चाहेंगे, आपकी इच्छा ही नहीं है, तो आप बुरी आदतों से छुटकारा नहीं पा सकती हैं। सेकंड एग्जाम्पल है at least your idea will dispose of the immediate problem. कम से कम आपका विचार तत्काल परेशानी से या समस्या से बचा लेगा। तो डिस्पोज ऑफ मतलब बचना, छुटकारा पाना या मुक्त होना। नेक्स्ट Phrasal Verb है let down. Let down का मतलब होता है निराश करना या निराश होना। तो let down means to make someone disappointed by not doing something that they are expecting you to do. मतलब कोई व्यक्ति जो आपसे कुछ करने के लिए उम्मीद कर रहा है उसे डिसअपॉइंट कर देना, जिसका मतलब होता है let down, मतलब निराश करना। फर्स्ट एग्जाम्पल है I don't want to let you down but this time I can't support you. मैं तुम्हें निराश नहीं करना चाहता, लेकिन इस बार मैं तुम्हारा साथ नहीं दे सकता।
सेकंड एग्जाम्पल है you didn't come to the party, you let me down again. तुम पार्टी में नहीं आए, तुमने मुझे दोबारा निराश कर दिया। मतलब कोई इंसान पहले भी किसी को डिसअपॉइंट कर चुका है और इस बार भी किसी ने उसे पार्टी में बुलाया तो उसने दोबारा से उसे निराश कर दिया। तो let down मतलब निराश करना।